NCERT SAR SANGRAH के आधुनिक भारत के इतिहास के यह वन लाइनर क्वेश्चन आंसर है। हम चैप्टर है, पहला चैप्टर है इसमें खिलाफत एवं असहयोग आंदोलन, खिलाफत एवं असहयोग आंदोलन। इसमें है कि भारत में चलाए गए खिलाफत आंदोलन का प्रमुख कारण क्या था? तो तुर्की में खलीफा पद को इंग्लैंड द्वारा समाप्त किया जाना है। फिर उन्नीस वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में दिल्ली में आयोजित अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी के अध्यक्ष किसके द्वारा की गई? अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? तो महात्मा गांधी के द्वारा। वर्ष 1920 में इलाहाबाद में आयोजित सम्मेलन के दौरान खिलाफत समिति के द्वारा गांधी जी को असहयोग आंदोलन प्रारंभ करने का अनुरोध किया गया था। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? तो शौकत अली और मोहम्मद अली। शौकत अली, मोहम्मद अली प्रमुख नेता थे। इसके बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में कांग्रेस ने पहला असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया था? तो वर्ष 1920 में। वर्ष 1920 में नागपुर अधिवेशन में असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को किसने प्रस्तावित किया था? सी आर दास ने। असहयोग आंदोलन के दौरान किस व्यक्ति ने अपनी वकालत छोड़ दी? चित्तरंजन दास ने अपनी वकालत छोड़ दी। स्वराज का नारा गांधी जी ने कब दिया? तो असहयोग आंदोलन के समय गांधी जी ने स्वराज का नारा दिया। असहयोग आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने कैसर हिंद की उपाधि त्याग दी थी। वर्ष उन्नीस सौ इक्कीस बाईस के असहयोग आंदोलन का मुख्य परिणाम क्या था? तो हिंदू मुस्लिम एकता, हिंदू मुस्लिम एकता मुख्य परिणाम था उस समय का। महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया प्रथम जन आंदोलन कौन सा था? वह था असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जलाए जाने पर किसने किसने महात्मा गांधी को लिखा कि यह निष्ठुर बर्बादी है? रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा था। चौरा चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले उत्तर प्रदेश में घटित हुई थी, जिसके कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। इसके बाद चौरी चौरा की घटना के समय महात्मा गांधी कहाँ पर थे? तो बारदोली में थे, बारदोली में थे। असहयोग आंदोलन कब समाप्त हुआ? वर्ष 1922 ईस्वी में। असहयोग आंदोलन कब समाप्त हुआ? 1922 ईस्वी में समाप्त हुआ।
असहयोग आंदोलन के दौरान Motilal Nehru, C R Das, C Rajagopalachari, Vallabh Bhai Patel, Asaf Ali, T Prakasam व राजेंद्र प्रसाद जैसे प्रमुख वकीलों ने अपनी वकालत छोड़ दी थी। अब है अब है स्वराज पार्टी, कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन एवं पूर्ण स्वराज प्रस्ताव। इसमें है स्वराज पार्टी को किसने स्थापित किया था? सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू ने। स्वराज पार्टी की स्थापना वर्ष 1923 ईस्वी में की गई थी। सी आर दास इसके अध्यक्ष एवं मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव चुने गए। स्वराज पार्टी के गठन के लिए किस कांग्रेस अध्यक्ष ने पद से त्याग पत्र दिया था? तो सी आर दास ने पद से त्याग पत्र दिया था। देशबंधु के नाम से कौन प्रसिद्ध है? देशबंधु के नाम से चित्तरंजन दास प्रसिद्ध है। स्वराज पार्टी का गठन किस आंदोलन की असफलता के पश्चात हुआ? असहयोग आंदोलन की असफलता के पश्चात स्वराज पार्टी का गठन हुआ। नवंबर 1924 में महात्मा गांधी, सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू के मध्य एक महत्वपूर्ण समझौता हुआ, जिसे जाना जाता है गांधी दास पैक्ट। गांधी दास पैक्ट के रूप में जाना जाता है। वर्ष 1925 में विठल भाई पटेल को सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रथम भारतीय अध्यक्ष चुना गया था। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में किस वर्ष पारित किया गया था? वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में पारित किया गया था। लाहौर अधिवेशन में लाहौर अधिवेशन में 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस की मध्यरात्रि को रावी नदी के तट पर कांग्रेस के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय स्वतंत्रता का प्रतीक तिरंगा झंडा फहराया। कांग्रेस कार्य समिति द्वारा पूर्ण स्वाधीनता दिवस का किस दिन मनाया गया? तो 26 जनवरी 1930 को। 26 जनवरी 1930 को। नेहरू रिपोर्ट कांग्रेस के किस अधिवेशन में निरस्त घोषित कर दी गई? तो लाहौर लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में निरस्त कर दी गई। क्वेश्चन है कि 17 नवंबर 17 नवंबर 1921 को प्रिंस ऑफ वेल्स के भारत आगमन पर संपूर्ण भारत में सार्वजनिक हड़ताल का आयोजन किया गया, प्रिंस ऑफ वेल्स के आगमन पर। अब है साइमन कमीशन।
साइमन कमीशन साइमन कमीशन यानी श्वेत कमीशन को किस वर्ष नियुक्त किया गया था? तो वर्ष 1927 में इसकी नियुक्ति की गई थी। साइमन कमीशन का गठन क्यों किया गया? तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस यानी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार की समीक्षा के लिए साइमन कमीशन का गठन किया गया था। भारतीयों ने साइमन कमीशन का बहिष्कार क्यों किया था? क्योंकि इसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, इसलिए इसका विरोध किया था। साइमन कमीशन के विरोध में के साइमन कमीशन के विरोध में हुए लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय घायल हुए तथा कुछ दिनों के बाद उनकी मृत्यु हो गई। पंजाब केसरी की उपाधि किसे दी गई थी? लाला लाजपत राय को। साइमन कमीशन की नियुक्ति किसने की थी? बर्केन हेड ने। बर्केन हेड ने साइमन कमीशन की नियुक्ति की थी। साइमन कमीशन का को अन्य किस नाम से जाना जाता है? साइमन कमीशन को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो श्वेत कमीशन, व्हाइट कमीशन के नाम से जाना जाता है। साइमन कमीशन का समर्थक किस किसने किया था? साइमन कमीशन का समर्थन किसने किया था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने समर्थन किया था। साइमन आयोग यानी साइमन कमीशन की नियुक्ति के समय किसके द्वारा भारतीयों के समक्ष सर्वसम्मति से संविधान बनाने की चुनौती रखी गई थी? तो बर्केन हेड के द्वारा, बर्केन हेड के द्वारा रखी गई थी। मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता वाली समिति ने अगस्त 1928 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसे नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना गया। इस रिपोर्ट में भारत के लिए रिपोर्ट में भारत के नए डोमिनियन संविधान का का प्रारूप प्रस्तुत किया गया था। अब है सविनय अवज्ञा आंदोलन, उससे संबंधित वन लाइनर क्वेश्चन। कांग्रेस के किस अधिवेशन में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया था? लाहौर अधिवेशन में। महात्मा गांधी ने वर्ष 1930 में कहाँ से सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ किया था? दांडी यानी गुजरात से, दांडी गुजरात से। सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंतर्गत गांधी जी अपने 78 अनुयायियों के साथ 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से यात्रा प्रारंभ की तथा 6 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचकर यात्रा समाप्त की। इस यात्रा को दांडी मार्च भी कहते हैं, इसी यात्रा को दांडी मार्च कहते हैं। नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के बाद आंदोलन के नेता के रूप में उनका स्थान किसने लिया? गांधी जी का स्थान किसने लिया गिरफ्तार होने के बाद? तो अब्बास तैयब जी ने गांधी जी का स्थान लिया था।
गांधी जी ने किस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया था? तो बेब बेब मिलर को। महात्मा गांधी धरसाना नामक नमक गोदाम धर, धरासाना नमक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धाबे के के समय किस स्थान पर थे? यरवदा जेल में थे। यानी धरसाना नमक गोदाम पर कांग्रेस के कार्यकर्ता ने जब हम, हमला किया, उसको लूटा, तो उस समय महात्मा गांधी यरवदा जेल में थे। खान अब्दुल गफ्फार खान लाल कुर्ती आंदोलन प्रारंभ किया था। खान अब्दुल गफ्फार खान ने लाल कुर्ती आंदोलन प्रारंभ किया था, जिसका मुख्य उद्देश्य अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालना था। आचार्य विनोबा भावे किस आंदोलन में शामिल होने के कारण प्रथम बार गिरफ्तार हुए? सब सविनय अवज्ञा आंदोलन में शामिल होने के कारण प्रथम बार गिरफ्तार हुए थे आचार्य विनोबा भावे। गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद रचनात्मक कार्यों को अत्यधिक महत्व दिया। किस आंदोलन के दौरान गढ़वाल रेजिमेंट के सैनिकों ने प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन में। वर्ष 1930 में अंग्रेज सरकार के विरुद्ध प्रसिद्ध पेशाब पेशावर कांड का नायक कौन था? तो वीर चंद्र सिंह गढ़वाली, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली थे। तमिलनाडु में चक्रवर्ती राजगोपालचारी ने दांडी यात्रा की तरह त्रिचनापल्ली से वेदराण्यम वेदराण्यम तक की यात्रा की थी। कहाँ से? त्रिचनापल्ली से वेदराण्यम तक की यात्रा की थी। किसने? चक्रवर्ती राजगोपालचारी ने। जिया तरंग आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ था? नागालैंड में। जिया तरंग आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ था? नागालैंड में प्रारंभ हुआ था। इसके बाद प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे? तो चंपारण के थे। प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी? चंपारण बिहार के। बेगूसराय के चौकीदारी टैक्स के विरुद्ध आंदोलन किस एक आंदोलन का भाग था? वह था सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसके बाद है वर्ष 1930 में स्वाधीनता दिवस मनाने के पश्चात गांधी जी के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया गया। 1930 ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। तो इस तरह से NCERT SAR संग्रह के आधुनिक भारत के इतिहास का यह कुछ क्वेश्चन था इसमें। फिर इसे आगे अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।